चोर की दाढ़ी में तिनका। पिछले दिनों मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें आपने सुना कि संतोष सिंह भदौरिया, यानी कि आज का करौली सरकार, जिसने प्रेमानंद जी महाराज को अभद्र बातें कही, उनके विषय में अभद्र टिप्पणी की। लेकिन इसने अभद्र टिप्पणी की क्यों, जबकि प्रेमानंद जी महाराज ना तो इसे जानते और ना ही ये कोई व्यक्तिगत उन्हें जानता, लेकिन फिर भी इसने उनके विषय में अभद्र क्यों कहा, अभद्र बातें क्यों की? तो सुनिए, एक राजा था, राजा के राज्य में चोरी हुई। उसे कुछ लोगों पर संदेह था कि चोर इन्हीं में से कोई है, लेकिन कौन है, इनमें से है कौन, ये नहीं मालूम। तो राजा ने क्या किया, राजा ने जिन जिन पर संदेह था उन सभी को बुलाया और सबको एक एक छड़ी दी और कहा कि देखो भाई, तुम में से जो चोर हो वो सावधान हो जाना, क्योंकि मैंने ये छड़ी बाबा से पढ़वा रखी है, मंत्र के द्वारा सिद्ध है, और तुम में से जो चोर होगा उसकी छड़ी दुगनी हो जाएगी, मतलब जितनी लंबी अभी है उससे दुगनी हो जाएगी। अब जो चोर था वो तो बड़ा परेशान, अब क्या करूं? चोर ने क्या किया, रात में उसने छड़ी को आधी काट दी कि भाई सवेरे तक दुगनी होगी तो मेरी छड़ी उतनी की उतनी रह जाएगी जितनी राजा ने दिया था। जब सवेरे चोर पहुंचा तो राजा ने कहा अपनी अपनी छड़ी दिखाओ। तो जो वास्तविक चोर था उसकी छड़ी आधी हो चुकी थी। इसी को कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, पहले ही सतर्क हो जाना। तो संतोष सिंह भदौरिया ने भी कुछ इसी प्रकार का काम किया। क्यों, आपको बताऊं, करौली सरकार के दरबार में कुछ युवक आते हैं जो कि प्रेमानंद जी महाराज से बड़े प्रभावित थे। दरबार में आकर के और संतोष सिंह भदौरिया के समक्ष सामने ही प्रेमानंद जी की प्रशंसा करने लगते हैं। अब इसी बात पर लगा संतोष भदौरिया को कि अब तो गड़बड़ है मामला, मेरे जो चेले हैं जो मेरे यहां आते हैं वे तो प्रेमानंद जी से प्रभावित है और मेरे दरबार में आकर के प्रेमानंद जी की प्रशंसा कर रहे हैं। बस चोर की दाढ़ी में तिनका वाला काम हो गया। संतोष सिंह भदौरिया इसने सोचा कि प्रेमानंद जी के विषय में अभद्र बातें कहो ताकि लोग वहां जाने से बचे, क्योंकि प्रेमानंद जी महाराज सत आचरण सिखाते हैं, सतपथ पर चलना सिखाते हैं। तो सतपथ पर यदि ये लोग चलने लगे तो मेरी तो दुकान बंद हो जाएगी, क्योंकि मेरी तो दुकान पूरी पाखंड से भरी हुई दुकान है, मेरी दुकान में तो केवल पाखंड होता है।
और सत्य पथ पर चलने वाले पाखंड को तो समझ जाएंगे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जो सतपथ पर चलने लगेंगे तो मेरी दुकान तो जाएगी बंद। इसीलिए संतोष सिंह भदौरिया ने प्रेमानंद जी महाराज के विषय में अभद्र बातें कही, अभद्र टिप्पणी की, ताकि लोग इसके अपने लोग, जो इसके अपने चेले हैं, जो इसके अपने सदस्य हैं, वे इसी के यहाँ बने रहे, ताकि इनके जो भक्त हैं, जो अंधविश्वासी हैं, वे कहीं भाग न जाएं, वे कहीं सतपथ पर न चले जाएं। इसीलिए इसने ऐसी बातें की। संतोष सिंह भदौरिया प्रेमानंद जी महाराज से इतना भयभीत हो गया कि अपने बंदों को इसने क्या किया, पीला पीला पहना करके बैठालने लगा। और पूज्यपाद प्रेमानंद जी महाराज बनने की कोशिश में ये प्रवचन भी करने लगा, जप की महिमा भी बताने लगा, और सब व्यर्थ बातें। अब देखिए ना, बातें कैसे करता है कि जप करो और जो दशांश होगा, दशांश की शक्ति से तुम्हारे घर वाले पुष्ट होंगे, दशांश की शक्ति से ये होगा वो होगा। अरे भैया पहले जान तो लो दशांश क्या होता है। हाँ? जब हम कोई जप करते हैं तो उसका दशांश इसलिए किया जाता है, कहते हैं न्यूनाधिक दोष के निवारण के लिए दशांश जप करना चाहिए। कहीं छूट गया हो, कोई अशुद्धि हो गई हो, कहीं कुछ रह गया हो, तो उस न्यूनाधिक दोष की निवृत्ति के लिए दशांश जप का विधान है। लेकिन इसे बस बोलना है, तो इसीलिए दशांश की शक्ति से ये होता है, दशांश की शक्ति से वो होगा, दशांश की शक्ति से आपके घर वाले पुष्ट होंगे, वो भी तांत्रिक हो जाएंगे। अरे हद बात है। प्रवचन देखिए, हमारे शास्त्र में आया है, विद्वता में चतुराई नहीं हो सकती है। विद्वता तो गुरुओं के चरणों में रह करके ही प्राप्त हो सकती है। तो विद्वता में चतुराई ये कैसे कर सकता है?